नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ एवं खुश होंगे। हाजिर हूँ मैं मैनीटर tiger hunting की एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। इस स्टोरी का नाम है Man-Eater of Mundachipallam. दोस्तों, कई मेरे चाहने वालों ने, मेरे सब्सक्राइबर्स ने कमेंट्स लिखे, अपनी चिंता जाहिर की मेरे स्वास्थ्य के बारे में, मेरे वेलबींग के बारे में। मैं उनका आभारी हूँ। मैं एकदम स्वस्थ हूँ। सिर्फ ये था कि मैं अपने दूसरे काम में व्यस्त था और यहाँ पर वीडियोस बनाने के लिए और उन्हें अपलोड करने के लिए समय नहीं बचा पा रहा था। हालांकि मैंने इससे पहले कुछ दिन पहले वीडियोस बनाए दो बार, लेकिन उनकी क्वालिटी से, जो क्वालिटी ऑफ कंटेंट था वीडियोस का, उनसे मैं खुद ही सेटिस्फाइड नहीं था, लिहाजा मैंने उनको अपलोड करना ठीक नहीं समझा। तो दोस्तों, आज मैं स्टोरी लेके आया हूँ आप लोगों के लिए। स्टोरी है साउथ की, जहाँ जो ये एरिया है मुंडाची पल्लम का, ये पहाड़ी एरिया है। मुंडाची पल्लम का जो शाब्दिक अर्थ होता है तमिल में, वो अर्थ है मुंडाची का स्ट्रीम या झरना। ये झरना एक नदी है जो, जो छोटी नदी है बिल्कुल, जो उस 7000 फुट पहाड़ी इलाके के लगभग बीच में बहती है, उस पहाड़ी के चारों तरफ। और इस पहाड़ी के टॉप में एक गांव है जिसका नाम है पेन्नाग्राम, और पहाड़ी के बेस में है कावेरी रिवर का बेस। तो उसी बेस के पास में एक गांव है जिसका नाम है ऊटा मलाई। तो ऊटा मलाई से पेन्नाग्राम तक एक सड़क भी जाती है वहाँ, जो मुंडाची पल्लम से होते हुए जाती है। ये मुंडाची पल्लम की जो रिवर है उस रास्ते को क्रॉस करती है। वो रास्ता बेसिकली सड़क है बुलक कार्ट्स के लिए। और उस इलाके में जो मुंडाची पल्लम के पास में एक कुआं खोदा गया है, क्योंकि ये रोड है, इसमें रेगुलर आने जाने वाले कोई भैंसा गाड़ी ले जाते हैं तो कोई बैलगाड़ी ले जाते हैं, कुछ लोग पैदल जाते हैं। तो यहाँ से खड़ी चढ़ाई लगती है पेन्नाग्राम के लिए। तो अक्सर लोग जब ऊटा मलाई से कावेरी रिवर से फिश पकड़ते हैं, उसकी टोकरियों को उठा के अपने सिर में पेन्नाग्राम बेचने के लिए जाते हैं। तो यहाँ पर वो रेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो कुआं बना था, टिपिकली सभी लोग, चाहे वो बैलगाड़ी वाले हों या भैंसा गाड़ी वाले हों या पैदल वाले हों, वो यहाँ पर रेस्ट करते हैं, पानी पीते हैं, किसी को अगर कलेवा करना है, नाश्ता करना है, वो करते हैं। उसके बाद उस चढ़ाई में चढ़ते हैं।
तो यह बात है, घटना है सुबह की, करीब सात बजे होंगे। जंगल था चारों तरफ मुंडाचीपल्लम के। तीन लोग ऊटा मलाई से मछली से भरी हुई टोकरियां लेके आ रहे थे। दो महिलाएं थी और एक पुरुष था। इस कुएं के पास में वो लोग रुके, उन्होंने रेस्ट किया और पानी पिया कुएं से निकाल के। इससे पहले कि वो खड़ी चढ़ाई चढ़े पेन्नाग्राम की, यहाँ पर एक रोज़मर्रा की तरह से वो रेस्ट कर रहे थे, आस आसपास में बातचीत कर रहे थे, पान वान खा रहे थे। तो जो पास में जंगल था वहाँ से उन्हें कुछ आवाज़ें सुनाई दी। कुछ आवाज़ें आई झाड़ियों के बीच की, सूखी पत्तियों में चलने की, फिर आवाज़ रुक गई। कुछ देर बाद फिर आई, फिर रुक गई। तो रुक रुक के वो आवाज़ आ रही थी। तो इन लोगों ने कुछ अनुमान लगाया कि हो सकता है यहाँ कोई घायल हिरन हो, और अगर घायल हिरन है तो उनके लिए बड़ा अच्छा है, वो उसे मारेंगे और उनके लिए मीट का बंदोबस्त हो जाएगा। लिहाजा यह सोचकर वो दो महिलाएं तो वहीं बैठी रही, उनके साथ जो पुरुष था वो धीरे से उस तरफ जाने लगा और बहुत कॉशियसली वो चल रहा था ताकि वहाँ जो जानवर है उसको उसके आने का पता न चले। वो व्यक्ति चलते चलते एक जगह पहुंचा, वहाँ उसने देखा दो टाइगर्स, वो उनके बहुत करीब पहुंच गया। आमतौर पे जब जंगल में टाइगर मिलता है या कहीं दिखता है लोगों को, तो टाइगर दाएं बाएं चला जाता है अगर वो Man-Eater नहीं है। और एंडरसन बताते हैं कि एक बार तो उनके साथ ऐसा हुआ कि वो करीब दस पंद्रह कदम की दूरी पर अचानक टाइगर से उनकी मुलाकात हो गई, आंखें चार हो गई, और दोनों का जो दोनों आश्चर्यचकित थे, दोनों शॉक्ड थे एक दूसरे को देख के। और उसके बाद टाइगर मुड़ा और जंगल में चला गया। तो आमतौर पे यही होता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि वो जो पेयर था टाइगर्स का वो एक टाइगर और एक टाइग्रेस थी, मेटिंग सीजन में थे, और ऐसे सीजन में जो टाइगर होता है वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होता है। लिहाजा उसने उस व्यक्ति पर हमला कर दिया। तो टाइगर का जो ये व्यवहार है इस माहौल में या जंगल में सब लोगों को पता होता है कि वो बिना वजह और जानवरों को मारते रहता है। आसपास उसे कोई भी जानवर नज़र आ जाए, चाहे दूसरा टाइगर भी होगा तो उससे भी वो झगड़ जाता है।
तो शायद यह रियलाइजेशन इस व्यक्ति को नहीं हुआ या हुआ भी होगा तो वो उस टाइगर के बहुत नज़दीक पहुंच गया, उसके पास भागने का मौका नहीं था और टाइगर ने उस पर अटैक कर दिया। एक जोर की दहाड़ आई उस तरफ से, उस व्यक्ति की चीख नहीं निकली, चीख निकलने से पहले ही उसे मार दिया। और ये जो दो महिलाएं वहां पर बैठी थी, ये वहां से दौड़ी ऊटा मलाई की ओर, वहां जाके लोगों को इन्फॉर्म किया। वहां से लोग ग्रुप बना के आए तो उन्हें वहां जंगल में उस व्यक्ति की लाश मिल गई जहां पर उसे अटैक किया, उसके निशान भी मिले थे, लेकिन उस व्यक्ति का बॉडी का कोई भी पोर्शन खाया नहीं था, कुछ भी मांस उसकी बॉडी से खाया नहीं था। इसके कुछ दिन बाद एक व्यक्ति जंगल से लकड़ियां काट के आ रहा था, सिर में उसका लकड़ियों का बोझ था, तो एक मोड़ पे अचानक वो इस इसी टाइगर से फिर टकरा गया या उससे मुलाकात हो गई। टाइगर ने वही मेथड अपनाया और इस व्यक्ति पर हमला कर दिया। तो एंडरसन कहते हैं कि शायद पहले हमले में टाइगर को यह पता चल गया कि यह इंसान है, ये कितना हेल्पलेस है, इसको मारना कितना आसान है, तो भाग भी नहीं सकता है, इसके सींग भी नहीं है। तो लिहाजा उसने इस बार भी इस व्यक्ति को मार दिया और मार के छोड़ दिया। इस दफा भी उसने उसे छुआ नहीं। उससे कुछ महीनों बाद कुछ महिलाएं जंगल में गई हुई थी, एक ग्रुप बना के जंगल में वो खजूर तोड़ने के लिए गई हुई थी। तो ग्रुप में से एक महिला औरों से कुछ अलग हो गई और जंगल में अंदर की ओर चली गई। जैसी वो अपनी भरी हुई टोकरी को उठाने के लिए नीचे झुकी थी तो उसे सामने टाइगर दिखाई दिया, उसने उस पर हमला कर दिया। इस दफा महिला के गले की नस कटी हुई थी जिससे खून निकला। शायद यह पहला मौका था जब टाइगर को इंसान का खून लगा और उसने उस महिला के बॉडी के मैक्सिमम पोर्शन को खा लिया था जब लोग उसको ढूंढने के लिए गए थे। उसके बाद तीन और हमले हुए, तीन व्यक्तियों को मारा गया। इनमें से एक व्यक्ति को उसी के पास में एक जगह थी छोटी जिसे सेवन्थ माइलस्टोन कहते थे, वहां पे मारा। दूसरे व्यक्ति को चिनार और कावेरी रिवर का जो संगम था उसके पास में मारा और तीसरे व्यक्ति को ऊटा मलाई गांव में मारा। तो ये जो तीसरा व्यक्ति था इसको मारे जाने के बाद सबसे ज्यादा हल्ला मचा था।
अच्छा, इन तीनों के केस में टाइगर ने इनकी बॉडी से मांस खाया था, किसी का कम खाया था, किसी का ज़्यादा खाया था, लेकिन खाया था। तो जब ये तीसरा अटैक हुआ, तीसरे व्यक्ति को मारा, तो एक जत्था ऊटामलाई गांव से पेन्नाग्राम गया और वहाँ गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ को उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि मैनीटर टाइगर से उन्हें बचाया जाए। इस प्रकार एक मैनीटर टाइगर वहाँ उन्हें उनकी जान के पीछे पड़ा हुआ है। इसी टाइम उस इलाके में एक व्यक्ति था जिसका नाम Ranga था, जो एंडरसन का परिचित था पहले से। वो करीब सौ मील की यात्रा करके बेंगलोर पहुंचा एंडरसन को इन्फॉर्म करने के लिए इस मैनीटर टाइगर के बारे में, और साथ ही उनसे रिक्वेस्ट करने के लिए कि वो उसके साथ चलें और इस टाइगर से उनका पीछा छुड़ाएं। एंडरसन कहते हैं कि अनफॉर्चुनेटली मैं उस समय बहुत बिजी था अपने काम में और अगले दो हफ्ते तक मेरे पास टाइम नहीं था, लिहाजा मैंने Ranga को वापस भेज दिया और उसको एक लिफाफों का बंडल दिया जिनमें सब में उन्होंने खुद का एड्रेस लिखा था, और एंडरसन को और Ranga को उन्होंने पैसे दिए कि हर दूसरे दिन वो उनको एक चिट्ठी भेजा करे इरिस्पेक्टिव ऑफ द इवेंट्स. ये Ranga जो था ये उस इलाके में एक बुलक कार्ट का ड्राइवर था, जिसका नॉर्मल काम तो बुलक कार्ट ड्राइव करना था, लेकिन उसके अलावा यह जंगल में बहुत ज़्यादा पाउचिंग भी करता था, इलीगल तरीके से जंगल में शिकार करता था। और एक बार इसने अपनी पत्नी को भी मारने की कोशिश की, जिसकी वजह से ये कुछ महीने जेल में काट के आया था। और उसके बाद जब ये जेल से वापस आया तो फिर इसने दोबारा शादी करके फिर घर बसा लिया और एंडरसन से इसकी लंबी जान पहचान थी। जब एंडरसन के पास लेटर्स आने लगे रोज़ Ranga के, और जब वो उनका उनके पास समय हुआ जाने के लिए, तब वो उस इलाके की ओर चल पड़े। लेकिन उनके जाने से पहले और Ranga जब आया था तब से अब तक बीच में दो और व्यक्तियों ने अपनी जान गंवाई थी। तो उस इलाके में एंडरसन का एक और जान पहचान का व्यक्ति था जिसका नाम था बायरा। बायरा एक व्यक्ति था जो पुजारी जनजाति को बिलोंग करता था। बेसिकली वो लोग जंगल में ही रहते थे और जंगल के जो प्रोडक्ट्स हैं, चाहे हनी है, शहद, या फिर जंगली शिकार, अवैध रूप से शिकार करके उनके मांस को बेचना, इसी बेस पर उन लोगों की ज़िंदगी चलती थी। एंडरसन का उससे जब परिचय हुआ था तो उस व्यक्ति ने कुछ इलीगल शिकार किया था जंगल में, तब उससे एंडरसन की मुलाकात हुई थी और उसने एंडरसन से रिक्वेस्ट की थी कि वो उसकी शिकायत वन विभाग को न करें, क्योंकि उसने बोला कि उसके पास न ज़मीन है, न कोई और जायदाद है, न मकान है, ऐसे जंगल की गुफाओं में ही वो अपने परिवार के साथ रहता है और इसी तरह से गुजर बसर करता है। तो बहरहाल वो भी एंडरसन का एक अच्छा परिचित था। उसके अलावा एक और व्यक्ति एंडरसन को वहाँ मिला जिसका नाम था शोरी। वो भी एक व्यक्ति था जो जंगल से काफ़ी वाकिफ था और जंगल की थोड़ी बहुत नॉलेज रखता था। तो एंडरसन कहते हैं कि वो अपने आप को बहुत ज़्यादा फॉर्चुनेट महसूस कर रहे थे कि उनके साथ ये तीन व्यक्ति थे जिन पर वो बहुत विश्वास कर सकते थे और जिनको वो कुछ काम असाइन कर सकते थे। तो मुंडाचीपल्लम के इलाके में जब वो पहुँचे, वहाँ उन्होंने फैसला किया कि वो कुछ बेट्स बांधेंगे उन जगहों पे जहाँ टाइगर के आने की आशंका है और जहाँ टाइगर उनके बेट को मार सकता है। अब उस इलाके में गांव से बेट मिलना भी बड़ा मुश्किल था। गांव वाले टाइगर के मारने के लिए अपने जानवरों को नहीं बेचना चाहते थे, तो यह काम एंडरसन ने Ranga को सौंपा। एंडरसन कहते हैं इस काम में Ranga बड़ा एक्सपर्ट था। वो गांव में जाके लोगों को कन्विंस करता था, चाहे किसी लैंग्वेज में करना पड़े, चाहे उन्हें लोगों की चापलूसी करनी पड़े, उनको बड़े प्यार से समझाना पड़े या फिर कुछ धमकियां दे के समझाना पड़े, तो हर तरीका जानता था। लिहाजा उसने अपने तरीके अपना के बेट्स का जुगाड़ कर लिया और उन्हें लेके वो उस इलाके में आ गया। मीन टाइम एंडरसन और बायरा और उनके साथ जो तीसरा व्यक्ति था सॉरी, उन तीन जनों ने उस इलाके का मुआयना किया अपने ढंग से। अब उन्होंने उन जगहों को आइडेंटिफाई कर लिया जहां जहां उन्होंने इन बेट्स को बांधना है। अब बारी बारी से रोज वो उन बेट्स को विजिट करते थे। बेट्स को चारा देना, पानी देना, यह ड्यूटी उन्होंने Ranga को सौंपी थी। और पहाड़ी के एक इलाके में वो अकेले जाते थे और दूसरे इलाके में उन्होंने बायरा और सौरी को भेजा था और बायरा को उन्होंने अपनी दूसरी गन दे रखी थी।
इस प्रकार चार दिन बीत गए, कुछ भी नहीं हुआ, न उन्हें टाइगर के कोई पगमार्क्स मिले फ्रेश और न ही उसने किसी उनके बेट को मारा। पांचवें दिन उन्हें खबर मिली कि एक कैटल शेड के पास में, कैटल शेड पे एक व्यक्ति को टाइगर ने मार दिया है। तो एंडरसन अपने साथियों के साथ वहाँ पहुँचे। वो जगह करीब चार पाँच मील दूर थी वहाँ से, और वहाँ जाके उन्होंने बायरा को लिया अपने साथ में और उसे कहा कि वो आगे चले और फाइंड आउट करे कि कहाँ पर उस व्यक्ति की लाश पड़ी है। वहाँ पर पहुँचे वो लोग, उनको वो जगह मिल गई जहाँ पर टाइगर ने उस इंसान पर हमला किया था और मारने के बाद उसे वो लेके गया था। यहाँ पर बायरा लीड कर रहा था। बायरा जंगल का रहने वाला था, तो उसे जंगल की बारीकियों का कहीं ज़्यादा ज्ञान था एंडरसन के कंपैरिजन में। एंडरसन कहते हैं कि आम तौर पे जो इंसान होता है उसे सेंस ऑफ स्मेल नहीं होता है जंगली जानवरों के कंपैरिजन में, लेकिन बायरा ने अपने सेंस ऑफ स्मेल को भी बहुत डेवलप कर लिया था। जंगल में मूव करते हुए वो बता देता था कि उसे टाइगर की स्मेल आ रही है, कहीं आसपास में टाइगर है। बहरहाल यहाँ पर इस व्यक्ति की डेड बॉडी को लोकेट कर लिया इन्होंने और आसपास उन्होंने देखा कोई पेड़ था नहीं जहाँ पर machan बनाया जा सके या जिस पर एंडरसन बैठ सके। वो जो व्यक्ति की लाश पड़ी थी उसके पास में एक खेत में झुरमुट था बांस का। तो एंडरसन ने बायरा से कहा कि वो इस झुरमुट के बीच में उनके लिए एक हाइड बना दे। तो बायरा ने उनके लिए हाइड बना दिया। उसके बाद एंडरसन वहाँ बैठे, अपनी दो राइफल्स थी उनके पास, ना टॉर्च था और टॉर्च लगे हुए थे उनके राइफल्स में। उसके अलावा अपना चाय का फ्लास्क और पानी की बोतल लेके वो बैठे। अब यहाँ पर बायरा उनके साथ बैठना चाहता था, लेकिन एंडरसन ने उसे बड़ी मुश्किल से कन्विंस किया कि वो गांव लौट जाए, ऊटा मलाए। और सुबह, दूसरे दिन सुबह वो उसे आवाज़ लगाएं तीन जने मिलके। अगर वो उन्हें जवाब दे दें तो वो लोग यहाँ आए, नहीं तो वो वहीं रहे। तो दिन में करीब एक बजे एंडरसन बैठ गए टाइगर के इंतज़ार में। पूरी दोपहर बीत गई, शाम हो गई, उसके बाद रात भी हो गई। अभी तक टाइगर का कहीं कोई निशान नहीं था।
करीब साढ़े दस बजे एंडरसन को अपने पास में, यानी कि जो झुरमुट था, जो झाड़ी थी उनके चारों तरफ से, उसके एक तरफ से उन्हें एक मूवमेंट सुनाई दी। वो मूवमेंट धीरे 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 उस व्यक्ति के मरे हुए रिमेन्स की तरफ जा रही थी और उसके बाद कुछ आवाज़ें उस मरे हुए व्यक्ति की तरफ से उनके उनके कानों में पड़ने लगी। तो एंडरसन को लगा कि मैनीटर आ गया है, लिहाजा उन्होंने बहुत कॉशियसली अपनी राइफल उठाई और उस तरफ पॉइंट की और राइफल पे लगा हुआ टॉर्च का स्विच दबाया तो देखा सामने एक हाइना है जो उस व्यक्ति की लाश पे खड़ा है और कुछ भौचक्का है, एक इंसान को वहाँ पर लेटा हुआ देखे हुए। और जब ये लाइट उसकी तरफ पड़ी तो उसने उस तरफ देखा और फिर वहाँ से चला गया। तो एंडरसन कहते हैं कि ये जो हाइट उनके लिए बना रखा था, वो कहते हैं कि वो सिर्फ एक तरफ, जिस तरफ वो खुला था, जहाँ की तरफ उनको उस व्यक्ति की लाश दिखाई दे रही थी, यही एक खुला एरिया था उसका, बाकी और तरफ से वो उनके लिए सेफ था। अब उनको आशंका ये भी थी कि मैनीटर बहुत कॉशियसली आए, क्योंकि अभी हाइना को देखने के लिए उन्होंने टॉर्च जलाई थी, इससे उनकी पोजीशन रिवील हो गई। तो आसपास कहीं अगर टाइगर होगा, मैनीटर होगा, तो वो ज़रूर इनको स्टॉक करेगा। हाँ, इससे पहले जिसमें उन्होंने हाइना पे टॉर्च जलाया था और उन्होंने फाइंड आउट किया कि हाइना है, तो इस मौके का फ़ायदा उठा के उन्होंने एक आध कप चाय पी ली। उसके बाद फिर वो सुनसान बैठ गए। एक डेढ़ घंटा करीब और गुजर गया। करीब पौने बारह बजे रात को उन्हें कुछ दूर से टाइगर के गुर्राने की आवाज़ सुनाई, मॉर्निंग की आवाज़। तो उन्हें थोड़ा शांति मिली कि हाँ, टाइगर आ रहा है और वो गुर्रा कर अपनी पोजीशन को रिवील कर रहा है, इसलिए उन्हें ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा नहीं है कि टाइगर चुपचाप आके उनको स्टॉक कर रहा है और सिर्फ एक ही जो ओपनिंग है वहीं से उन पर अटैक कर देगा, तो उनके लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी। लिहाजा वो कॉशियसली वेट करते रहे और इस टाइगर की गुर्राहट को सुनते रहे। कुछ देर बाद ये गुर्राहट भी बंद हो गई, तो उनका डरना लाजमी था। वो अपने कानों को स्ट्रेन करने लगे। कुछ देर बाद उन्हें उस व्यक्ति के रिमेन से हड्डियों को चबाने की आवाज़ सुनाई दी।
अब एंडरसन का बारी थी कि वो अपनी राइफल उठाएं और मैनीटर पे फायर करें। उन्होंने राइफल उठाई और मैनी उसकी तरफ जहां मैनीटर खा रहा था वहां पॉइंट किया और टॉर्च का स्विच दबाया, तो कुछ नहीं हुआ, लाइट जली ही नहीं। जाहिर था उनके जो टॉर्च लगा था उसका बल्ब फ्यूज हो गया था। बड़ी मुश्किल हो गई थी उनके लिए। लिहाजा उन्होंने राइफल नीचे रखी और हाथ से ही दूसरी गन को टटोला। फॉर्चुनेटली उन्हें मिल गई। उन्हें उन्होंने वो गन उठाई और कंधे से लगाई और जब वो उस तरफ पॉइंट कर रहे थे गन को, तो उनकी गन एक बांस के डंडे से टकरा गई, जिससे आवाज़ हुई। जैसी आवाज़ हुई, टाइगर की तरफ से आवाज़ आना बंद हो गया। उसके जो खाने की आवाज़ आ रही थी वो बंद हो गई। तो मीन टाइम एंडरसन ने स्विच भी ऑन कर लिया बंदूक और उन्होंने देखा कि एक धारीदार बॉडी कूदते हुए उन्हें दिखाई दी। उन्हें इतना मौका नहीं मिला कि वो फायर कर सके और टाइगर उनके सामने से उनकी पीछे की तरफ आ गया था और अब दहाड़ने लगा था। एंडरसन कहते हैं कि उसकी दहाड़ से बचने के लिए उन्होंने अपने टॉर्च का स्विच जलाए रखा और मीन टाइम उन्होंने अपनी जेब में हाथ डाल के दूसरे टॉर्च का बल्ब भी निकाला और वो बल्ब भी फिट कर दिया। टाइगर गरजता जा रहा था, एंडरसन की लाइट जली थी। अब जब उन्होंने बल्ब नया वाला फिट कर लिया तो उन्हें ये भी रियलाइजेशन हुआ कि अगर वो इस तरह टॉर्च जलाए रखेंगे तो कुछ देर में इसकी सेल एग्जॉस्ट हो जाएंगे। अभी करीब पाँच छः घंटे की रात और बाकी थी, लिहाजा उन्होंने सोचा कि वो टॉर्च बंद कर दें और उन्हें बंद कर दिया। जो टाइगर था वो उनके पीछे की तरफ था, अब भी वो गुर्रा रहा था, लेकिन रुक रुक कर। तो जब वो चुप हो जा रहा था तब एंडरसन और सतर्क हो जा रहे थे। उन्हें लग रहा था कि टाइगर उन्हें स्टॉप करेगा, लेकिन धीरे धीरे उन्हें ये लगा कि टाइगर उनसे दूर जा रहा है, क्योंकि उसके गुर्राने की जो आवाज़ है वो दूर होते जा रही है और फाइनली वो काफ़ी दूर चला गया। तो उनको थोड़ा शांति हुई। उसके बाद वो सुबह का इंतज़ार करने लगे। सुबह जैसी उजाला हुआ तो उन्हें अपने साथियों की आवाज़ सुनाई दी। उन्होंने उनकी आवाज़ का जवाब दिया तो वो लोग वहाँ आए।
उसके बाद एंडरसन उनके साथ ऊटा मलाई लौट गए। उन्होंने वहाँ रेस्ट किया और उनके साथी, उनका जो एक साथी था बायरा, उसने उनको प्रपोजल दिया कि वो अपने गांव जाना चाहता है मुथुर, वहाँ से वो अपने एक डॉग को लाना चाहता है। उसका मानना ये था कि जंगल में टाइगर को ढूंढने के लिए वो डॉग बड़ा हेल्पफुल रहेगा। उसका गांव वहाँ से करीब चार मील दूर था। वो सॉरी के साथ गांव चल पड़ा और मीन टाइम Ranga बेट्स को देखने लगा और एंडरसन सो गए। दो बजे करीब बायरा वापस लौटा। तब एंडरसन उठे और उन्होंने उस डॉग को देखा जिसका नाम, कहते हैं बड़ा अजीब गरीब नाम था उसका, कुछ कुछ करिया रखा था उसका नाम। क्यों ये नाम रखा उनके लिए एक्सप्लेन करना बड़ा मुश्किल था। बहरहाल उन्होंने फटाफट लंच किया और उन सब लोगों के साथ वहाँ चल पड़े जहाँ वो रात को बैठे थे। और वो जो व्यक्ति मारा था उसके रिश्तेदार भी आए, उन्होंने उसके रिमेन्स को लिया और अंतिम संस्कार के लिए चले गए। और इसके अलावा एंडरसन, बायरा, शौरी और Ranga और उस उनके साथ एक जो कुत्ता और मिल गया था, उन सब ने मिल के कोशिश की टाइगर को लोकेट करने की, लेकिन उन्हें कोई सफलता मिली या जाओ बड़े डिसअपॉइंट होके शाम को वापस आ गए ऊटा मलाई। उसके बाद एक दो दिन और बीत गए, टाइगर का कहीं ट्रेस नहीं मिला। जंगल में एक पहाड़ी में बायरा और शौरी जाते थे, दूसरी पहाड़ी में एंडरसन जाते थे और जो बेट्स थे उनको चारा देने के काम था Ranga का, उसको गांव का एक और व्यक्ति हेल्प करता था। तो इस बीच एक घटना हुई जिसमें Ranga की जान जाते जाते बची। Ranga उन बेट्स को चारा देने के लिए जा रहा था गांव के एक व्यक्ति के साथ। तो जब वो एक रिवर बेड के पास में पहुंचे, जो बरसाती रिवर थी, उन्होंने देखा कि उनसे करीब पचास फीट की दूरी पर टाइगर खड़ा है। जैसे उन्होंने उसे देखा, उन्होंने अपने सिर का बोझ फेंका और पास में जो एकमात्र पेड़ था उस पर चढ़ना शुरू किया। जो व्यक्ति था वो आगे चढ़ रहा था, वो तो करीब सेफ डिस्टेंस पे पहुंच गया था, Ranga उसके पीछे था। अब Ranga तेज चढ़ना भी चाहता था तो चढ़ नहीं पा रहा था क्योंकि आगे से उसके वो व्यक्ति था। और ये जो टाइम था बोझ को फेंकने और पेड़ में चढ़ने का, इसी समय टाइगर भी उनकी तरफ दौड़ पड़ा और जिस पेड़ पर वो चढ़े थे उसकी जड़ पे आ गया और उसने अपने पिछले पैरों पे खड़े होके अपने अगले पंजे से एक स्वाइप मारा।
इस स्वाइप में Ranga की धोती उसके हाथ में आई और उसके पंजे के साथ धोती नीचे आ गई। Ranga बिना धोती के पेड़ में ऊपर। और गनीमत ये रही, धोती भले ही चले गई लेकिन उसकी जान बच गई। अब Ranga और वो व्यक्ति दोनों पेड़ में चिल्ला रहे थे मदद के लिए। फॉर्चुनेटली पास में ही एक लोगों का जत्था एक जगह से दूसरी जगह जा रहा था। जब उन्होंने इन दोनों की आवाज़ सुनी तो वो दौड़े एक तरफ और उन्होंने ये इंश्योर किया कि ये खबर एंडरसन तक पहुंच जाए। एंडरसन को जैसी ही खबर मिली, एंडरसन पूरी तेजी के साथ उस तरफ आए और वेल के पास में पहुंच के उन्होंने ये आवाज़ खुद सुनी। तब उन्हें एक्चुअल में पता चला कि ये आवाज़ Ranga की है। बहरहाल उनकी आवाज़ का उन्होंने जवाब नहीं दिया, वो इसलिए कि वो टाइगर को सतर्क नहीं करना चाहते थे, लिहाजा वो बहुत कॉशियसली उस पेड़ की तरफ चल पड़े जिस पेड़ में ये दो व्यक्ति चढ़े हुए थे। जब वो उसकी जड़ पे पहुंच गए, उन्होंने चारों तरफ देखा टाइगर कहीं नहीं है। तब उन्होंने उन्हें आवाज़ लगाई पेड़ पर, तो वो लोग बड़े भौचक्के रहे कि all of a sudden Anderson कहाँ से यहाँ आ गए। बहरहाल वो नीचे उतरे, Ranga के धोती नहीं थी तो जो नीचे धोती गिरी थी उसने वो फिर धोती पहनी और उसके बाद इन तीन जनों ने थोड़ा खोजने की कोशिश की पास में कि कहीं टाइगर का ट्रेस उन्हें मिल जाए, लेकिन कुछ नहीं मिला। उसके बाद अगले दिन सुबह सुबह करीब सात बजे कुछ लोग ऊटा मलाई से पेनाग्राम की ओर जा रहे थे, वही अपनी मछलियों की बास्केट लेके बेचने के लिए ग्रुप में जा रहे थे। तो उनमें एक व्यक्ति था जो लघुशंका निवारण के लिए एक पेड़ की ओट में गया, जहां पर और लोग बैठे थे उनसे थोड़ा दूर जाके। तो अचानक इन लोगों को टाइगर की दहाड़ सुनाई दी और उस व्यक्ति की चीख सुनाई दी। ये लोग उठे और भागे वापस ऊटा मलाई की ओर, और यह खबर एंडरसन तक पहुंची। एंडरसन अपने साथियों के साथ वहां पहुंचे। उन्होंने उस जगह को देख लिया जहां पर वो व्यक्ति गया था और टाइगर ने उस पर अटैक किया था, और वहां से उन्हें ड्रैग मार्क भी दिखाई देने लगा। एंडरसन ने Ranga और सौरी को पेड़ पे चढ़ा दिया और बायरा के साथ वो आगे चलने लगे ड्रैग मार्क को फॉलो करते हुए। बायरा के हाथ में एक बंदूक थी, एंडरसन के भी थी। आगे बायरा था, उसे ज़्यादा जो ड्रैग मार्क था उसको वो आसानी से ढूंढ रहा था। इस प्रकार चलते चलते वो आगे चले। कुछ दूर आगे चलने के बाद उन्हें टाइगर की खाने की आवाज़ सुनाई दी, हड्डियों को चबाने की आवाज़ सुनाई, यानी कि टाइगर अब काफ़ी पास में था। वहाँ पर एंडरसन ने बायरा को हाथ से हाथ लगा के इशारा किया कि वो वहाँ रुक जाए और पीछे आ जाए। वहाँ से एंडरसन आगे चले, जहाँ से उन्हें मैनीटर की आवाज़ सुनाई दी। चलते चलते वो एक ऐसी जगह पहुँचे जहाँ से उन्हें मैनीटर दिखाई देने लगा और इतने में उन्होंने देखा कि मैनीटर नीचे झुका, उसने मांस का एक टुकड़ा पकड़ा, शायद वो उस व्यक्ति के बॉडी के किसी पार्ट को उठा के वहाँ से जाना चाह रहा था। हो सकता है उसे आशंका होगी, उसे फॉलो किया जा रहा। बहरहाल जैसे ही वो पलटा तो ठीक सामने एंडरसन से उसकी आंखें चार हो गई। एंडरसन कहते हैं बड़ा विभत्स दृश्य था। उसके मुंह में जो था उस व्यक्ति का हाथ था जिसे उसने मारा था और चेहरे पर पूरा खून लगा हुआ था। और मुझे देख के वो बड़ा आश्चर्यचकित हुआ और उसने जो मुंह में हाथ पकड़ा था व्यक्ति का उसे नीचे गिराया और गुर्राने लगा। इससे पहले कि वो कुछ करता, एंडरसन की गोली बिल्कुल उसकी छाती में लगी और पहली गोली में ही वो नीचे गिर पड़ा। तो जब उन्होंने उसका निरीक्षण किया तो उन्हें उसकी बॉडी पर कहीं कोई ऐसा निशान नहीं मिला जिसकी वजह से वो कहते हैं कि इस इंजरी की वजह से यह टाइगर मैनीटर बन गया है। तो उनका जो आकलन था वो ये था कि यह एक टाइगर थोड़ा शॉर्ट टेम्पर्ड था और इसने पहली बार व्यक्ति को मारा, उससे इसे यह अनुमान हो गया कि इंसान को मारना आसान है। और जब दूसरे तीसरे शिकार के बाद इसे खून गिरता दिखाई दे रहा है, इसके मुंह में खून लगा, तब इसे ये लगा कि हाँ इसे खाया भी जा सकता है। इस प्रकार यह मैनीटर बन गया। तो दोस्तों इस प्रकार मुंडाची पल्लम के मैनीटर का अंत हुआ। उम्मीद है आपको स्टोरी पसंद आई होगी। जल्दी ही एक और स्टोरी के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।